नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरा प्रणाम। आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ वेस्ट बंगाल की वैकेंसी, जो कि एनएचएम के अंडर रहने वाली है। सात नौ दो हज़ार बीस को इसका नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका था। बहुत ही अच्छी वैकेंसी ये रहने वाली है दोस्तों। इसके अंदर हम बात करें टोटल 221 वैकेंसी है, जो कि डी सी क्यू एम की है, एम ओ की है, एफ टी एम ओ की है और जी डी एम ओ की है। Staff Nurse की भी यहाँ पे वैकेंसी है, लैब टेक्नीशियन की है और काउंसलर की काउंसलर की भी वैकेंसी है, हॉस्पिटल अटेंडेंट और सैनिटरी अटेंडेंट की यहाँ पे वैकेंसी है। टोटल 221 वैकेंसी है। इसके अंदर हम बात करें Staff Nurse की, Staff Nurse की एक सौ बयासी वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। जनरल कैटेगरी की 100 वैकेंसी है, एससी की 40, एसटी की 11 वैकेंसी और ओबीसी ए की 18, ओबीसी बी की 13, टोटल एक सौ बयासी वैकेंसी यहाँ पे Staff Nurse की है, जिसके अंदर पे स्केल सत्रह हज़ार दो सौ बीस रुपये पर मंथ के अकॉर्डिंग यहाँ पे सैलरी रहने वाली है। बहुत ही अच्छी वैकेंसी है दोस्तों। इसके अंदर आगे हम बात करें कौन-कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। दोस्तों Staff Nurse के अंदर जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो क्या रहने वाला है। जो जीएनएम कैंडिडेट हैं वो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके अंदर बीएससी Nursing दे नहीं रखा, बाकी जो बीएससी Nursing कैंडिडेट हैं वो भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आगे बात करते हैं हम रजिस्ट्रेशन की। इंडियन Nursing काउंसिल से रजिस्टर होना चाहिए। कोई भी किसी भी स्टेट से अगर आपका रजिस्ट्रेशन है तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लीकेबल हो। प्रेफरेंस की बात है तो लोकल लैंग्वेज को प्रेफरेंस दी जाएगी। सेम नंबर होने पर जो लोकल लैंग्वेज जिन कैंडिडेट को आती है वेस्ट बंगाल की, उन लोगों को प्रेफरेंस दी जाती है। अठारह से चौंसठ साल इस फॉर्म के लिए अप्लीकेबल है। दोस्तों इस फॉर्म को अप्लाई करने का ऑफलाइन मोड है। ऑफलाइन जो हमें एक फॉर्म होगा, अपने जो यूट्यूब चैनल है उसके डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं लिंक डाल दूंगा, वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर लेना। पीडीएफ के अंदर ही फॉर्म है, उस फॉर्म को आप भर के हमें इस एड्रेस पे भेजना है। ये एड्रेस भी आपको लिंक के अंदर मिल जाएगा। <clears throat> उनतीस तारीख इस फॉर्म की लास्ट डेट है, तो उनतीस तारीख से पहले पहले ये फॉर्म वहाँ आगे पहुँच जाना चाहिए। इसके आगे हम बात करते हैं फ़ीस की। जो जनरल कैटेगरी है उसके लिए सौ रुपये का रहेगा और जो रिजर्वेशन कैटेगरी है अदर, उसके लिए पचास रुपये यहाँ पे फ़ीस रहने वाली है। दोस्तों रिजर्वेशन कैटेगरी वेस्ट बंगाल के लिए एप्लीकेबल है, जो अदर स्टेट के हैं वो सब जनरल के अंदर काउंट होंगे, तो इसलिए हमें सौ रुपये का जो है ड्राफ्ट देना होगा। इसके अंदर जो ड्राफ्ट है डिस्ट्रिक्ट हेल्थ फैमिली वेलफेयर समिति के नाम से, जो state sorry bank of India के नाम से, बैंक ऑफ इंडिया से डीडी बनवाना है। इसके अलावा हम जो ये अकाउंट नंबर है और आईएफएससी कोड है इस ब्रांच में डायरेक्ट पैसे सेंड करके भी हम जो इसका जो ओरिजिनल डिपॉजिट करने की जो ट्रांजैक्शन स्लिप है वो हम साथ में फॉर्म, ऑफलाइन फॉर्म के अंदर डाल सकते हैं, साथ भेज के भी हम कर सकते हैं। इसके अलावा ड्राफ्ट कटाना चाहे तो ड्राफ्ट कटाओ या फिर डायरेक्ट बैंक के अंदर भेज के उसकी जो स्लिप है वो उस फॉर्म के साथ भेज देनी है। इसके अलावा इसमें कोई भी कैंडिडेट है वो दो से ज़्यादा फॉर्म, दो से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकता है और जो रूल होते हैं गवर्नमेंट के उसके अकॉर्डिंग ये फॉर्म सभी भरे जाएँ। अगर अगर किसी भी कारणवश आपका फॉर्म इनकम्प्लीट होता है तो वो रिजेक्टेड कर भी सकते हैं और जो फ़ोटोकॉपी है वो हमें ओरिजिनल फ़ोटोकॉपी जो डॉक्यूमेंट है वो सभी भेजने हैं। बाकी जो भी आपकी क्वेरी रहती है आप कमेंट बॉक्स के अंदर लिख सकते हो, मैं आपकी क्वेरी क्लियर करूँगा, जो भी आपकी प्रॉब्लम है वो सॉल्व करूँगा।